एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from thewheeloffortune369 से आप सभी के टैरो कार्ड रीडर, और आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि आपके पर्सन आज रात को आपको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं, किस एनर्जी में है, क्या थिंकिंग है उनकी आपको लेकर। ठीक है, चलिए तो अब चेकआउट करते हैं इस रीडिंग को। तो गाइस, जब मैं कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें, अपने पर्सन का ही नाम लेते रहें। चलिए देखते हैं कि आपका पर्सन आपको लेकर आज लेट NIGHT THOUGHTS क्या हैं उनके, क्या सोच रहे हैं आज देर रात वो आपके लिए। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स बताएं। स्टार, ब्यूटीफुल, देखो late night reading and the card of star. Maybe कि आपके पर्सन भी ना एक होता है ना वो एनर्जी के uh, आसमान को देखते हुए भी कभी कभी किसी पर्सन की याद आ जाती है, चांद को देखते हुए याद आ जाती है, स्टार्स को देखते हुए याद आ जाती है। शायद उसी एनर्जी में आपके पर्सन भी हैं। ठीक है, टेन ऑफ कप्स हैं, ठीक है, एट ऑफ कप्स भी हैं, मून की एनर्जी भी है। ठीक है, चलिए और भी देखते हैं कि आपके पर्सन आज रात को, आज देर रात क्या कुछ सोच रहे हैं। आउटसाइडर, चेंज, अभी मैं आपको क्लैरिफाई करती हूँ। Ordinariness, conscience, turning in and at the bottom is intensity. चलिए, तो यहां पर जो सबसे पहले मुझे ज़ोडिएक्स दिख रहे हैं वो है Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius and Aries, Leo and Sagittarius. बहुत ज्यादा स्ट्रांग है आज की एनर्जी में। और जहां तक कि मुझे आज लेट NIGHT THOUGHTS आपके पर्सन की दिख रहे हैं ना, तो आपके पर्सन ना आपको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं, अपने आप को अकेला महसूस करते हुए। यानी कहीं ना कहीं आपके जो पर्सन है ना, ठीक है, उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपको छोड़कर कुछ गलती करी है, उन्होंने जो पास्ट में करा है वो एक बहुत बड़ी गलती थी उनकी जिंदगी की। और अब अगर आप पहले और अब में अपने पर्सन को देखोगे ना तो बहुत चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। उनकी जिंदगी ऐसे बेरंग हो चुकी है, एकदम ऑर्डिनरी बन चुकी है। जैसे आपके साथ पहले उनकी जिंदगी एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थी, उनको इंपॉर्टेंस मिल रही थी, आपसे सपोर्ट, आपसे केयर, आपसे कितना कुछ मिल रहा था उनको। और आज रात को वो यही चीज महसूस कर रहे हैं कि आप उन्हें हमेशा पहले रखते थे, कोई भी काम हो आप उनके साइड रहते थे, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है, उनको सपोर्ट करते थे, कैसी भी सिचुएशन हो, आ, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप हेल्प करते थे उस प्रॉब्लम से उनको बाहर आने में। और अब उनकी जिंदगी एकदम ऑर्डिनरी सी हो गई है, जैसे कोई मतलब ही नहीं रहा उनकी जिंदगी में।
ठीक है, जैसे उनके जीने का कोई मतलब ना रहा हो, तो वो बिल्कुल नेगेटिव बेजान सा महसूस कर रहे हैं। साइलेंस की एनर्जी में बहुत ज्यादा है, चुप बैठकर सिर्फ आपके बारे में सोचना चाहते हैं। मे बी आप लोगों की लाइफ में ना थर्ड पार्टी सिचुएशन बहुत स्ट्रांग है। मे बी आपके पर्सन जो है वो आ, कोई थर्ड पार्टी, उनकी हस्बैंड है, वाइफ है, गर्लफ्रेंड है, कोई है उनकी जिंदगी में। मे बी मून का कार्ड भी है, फैमिली का कार्ड भी है, ठीक है, जिसके साथ वो रहते हैं, लेकिन थर्ड पार्टी के साथ भी ना ऐसा दिख रहा है मुझे जैसे उनकी सिचुएशन अच्छी नहीं चल रही है। ठीक है, शायद वो एक ही रूफ के नीचे रहते तो हों, पर सिचुएशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं है आपकी उस पर्सन के साथ। बहुत ज्यादा फाइट्स होती हैं थर्ड पार्टी के साथ, ठीक है, और मे बी एक जो अच्छा बॉन्ड होना चाहिए ना, जो पहले था उनके और थर्ड पार्टी के बीच में, लेकिन अब नहीं है। अब उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे वो दिल की गहराई से सिर्फ आपके साथ हैं, आपको महसूस करते हैं, ठीक है। और इस नो कॉन्टैक्ट ने, सेपरेशन ने उनको बहुत ज्यादा बदल दिया है, ठीक है। वो ना ही आपको छोड़ पा रहे हैं, ना ही थर्ड पार्टी को छोड़ पा रहे हैं, और दूर से आपको देखने की कोशिश कर रहे हैं, आपके बारे में जानना चाहते हैं। मे बी आपको बहुत ज्यादा स्टॉक करते हूँ आपके पर्सन सोशल मीडिया पर, आपको देखने की इच्छा बहुत ज्यादा है उनके दिल में ना, आपकी आवाज सुनना चाहते हैं, आपके बारे में जानना चाहते हैं। आप उनको दिल में डर है इस चीज को लेकर कि कहीं आप आगे तो नहीं बढ़ गए हो, कहीं आप उन्हें भूल तो नहीं गए हो। उन्हें पता था ये चीज कि वो ना आपकी इमोशनल वीकनेस है और वो ना आपको छोड़ना नहीं चाहते हैं। सच बताऊं तो वो बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं कि आप भूल जाओ उन्हें। और जब उन्हें ये चीज का एहसास होता है ना कि आप उन्हें भूल रहे हो, तो उन्हें बहुत बुरा लगता है। आपके पर्सन बहुत ज्यादा पॉजेसिव थे मे भी पहले भी और अभी भी हो रहे हैं, ये सोचकर कि आप कहीं उन, उनको भूल ना जाओ, आपकी तरफ दौड़ कर आना चाहते हैं। इंटेंसिटी की एनर्जी यहाँ पर दिख रही है, बदलाव की एनर्जी यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। आपके साथ एक फ्यूचर प्लानिंग वो सोचना चाहते हैं कि आपके साथ अगर सब कुछ काश सही होता, उनके दिमाग में ना यही लेट NIGHT थॉट चल रहे हैं, काश अगर सब कुछ सही होता, शायद उनके ड्रीम्स भी यही हैं कि अगर सब कुछ सही होता तो आपसे शादी करते, आप यहाँ, आप लोग यहाँ घूमने जाते, ठीक है, आप लोगों के बच्चे होते, आप लोग फ्यूचर प्लान करते। तो एक बहुत आगे लॉन्ग टर्म फ्यूचर आपके साथ देखने की कोशिश कर रहे हैं, आपकी स्टार, आपकी अच्छी बातों को याद करने की कोशिश कर रहे हैं जो आप हो, क्या आपके थ्रू उनको एक ऑनेस्ट, एक सच्चे उनके लव मिला है, ठीक है। उनके दिल में जो फीलिंग्स जागी है ना, वो आपने जगाई है, ठीक है। उनको ये महसूस हो रहा है कि आपने, आपके थ्रू ही उनको वो ऑनेस्ट, वो ट्रू लव मिला है, आप ही उनके सोलमेट, और शायद भगवान ने आपको उनके लिए ही बनाया है, इसीलिए आप लोग का ये रिलेशनशिप बना है, ठीक है। वो इस चीज को महसूस कर पा रहे हैं कि शायद ये नो कांटेक्ट उन्हें बहुत कुछ सिखाने के लिए आया है, और अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो बहुत कुछ सीख भी चुके हैं।
ठीक है, बहुत कुछ सीख चुके हैं, आपकी इंपॉर्टेंस करना सीख चुके हैं, आपकी वैल्यू करना सीख चुके हैं। कहीं पहले वो आपको कितना इग्नोर करते थे, एक time pass taken for granted की तरह लेने लग गए थे, आपकी बातों को कोई तवज्जो नहीं देते थे वो, और अब ऐसी सिचुएशन हो चुकी है कि वो 24 घंटे आपको याद कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, आपकी बात, आपसे बात करना चाहते हैं, आपकी आवाज सुनना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं और इस चीज को महसूस करना चाहते हैं वापस से कि आप उनसे अभी भी प्यार करते हो। ये, ये उनकी आज लेट NIGHT THOUGHTS मुझे दिख रहे हैं। तो डेफिनेटली अगर आपके साथ रेजोनेट करे तो मुझे जरूर बताएं। Thank you for watching, bye bye, take care.